तो चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, जो अभी लिखा है ना उसके उसके बेसिस पे। Question let f x satisfy f of x plus f of x plus 10 is equals to f of x plus 5 plus f of x plus 15 for all x belonging to R. ये ठीक है। Then prove that TPT मतलब then prove that उसमें एक एफ एक्स है जो इस रिलेशन को हमेशा सेटिस्फाई कर रहा है। Then prove that f x is a periodic function. ठीक है, इसमें पहले तो हमने जैसे ये देखा, ये आर्ग्यूमेंट x है, ये उससे पाँच ज़्यादा है, फिर ये उससे भी पाँच ज़्यादा है, और फिर फाइनली ये उससे भी पाँच ज़्यादा है। तो हम सोल्यूशन इस तरह का फर्जी सोल्यूशन नहीं दे सकते। हमने कहा कि मान लिया कि ये इसके बराबर है, ठीक है, मान लिया हमने बोला कि एफ एक्स बराबर f of x plus five, तो फिर f of x plus ten, x की जगह पे एक्स प्लस टेन रख दिया, वो f of x plus fifteen के बराबर होगा। तो उसका मतलब क्या कि ये वाला टर्म इसके बराबर हो गया, तो ये सही है, तो मतलब एफ एक्स बराबर f of x plus five हो गया। ये लॉजिक बिल्कुल गलत है, इसका कोई सेंस नहीं बनता। पहली बार तो ऐसे मान ही नहीं सकते, ठीक है कि ये इसके बराबर है, मान लिया। मतलब जो हम अजम्पशन लेते हैं ना किसी भी मैथमेटिक्स के क्वेश्चन में, अगर मान लिया हमें कोई क्वेश्चन प्रूव करना हो, हमने ये माना कि let a is equals to b, कुछ भी हमने अपनी तरफ से माना कि मान लिया ये इसके बराबर, फिर आगे गए, फिर करते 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 लास्ट में एक <coughs> इम्पॉसिबल सा रिजल्ट आ जाए, मान लिया माइनस टू बराबर चार फोर आ जाए, तो उसका मतलब क्या है, उसका तो ये मतलब निकलता है कि जो अजम्पशन हमने लिया था वो गलत है फॉर श्योर। क्या बोला गया कि पहले अगर हमने कुछ अज्यूम किया कि मान लिया ए बी के बराबर है, फिर हमने आगे सॉल्व किया और आगे जाके इम्पॉसिबिलिटी आ जाए, जैसे मान लिया फाइव बराबर जीरो आ जाए, तो उसका मतलब क्या है कि जो हमने अजम्पशन लिया है वो गलत अजम्पशन है। ये ठीक है, ये तो डेफिनेटली बात सही है। बट अगर हमने माने कि ए बराबर बी है और करते करते लास्ट में आके टू बराबर टू आ जाए, तो उससे कोई निष्कर्ष नहीं निकलता। उससे हम ये नहीं बोल सकते कि हम ए बराबर बी मान लिया हमने, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते। ओके, फिर ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे करेंगे, करेंगे कैसे?
तो एक तो लिख लेते हैं। सोल्यूशन गिवन क्या है? फ़ंक्शन के बारे में केवल ये दिया है कि f of x plus f of x plus ten is equals to f of x plus five plus f of x plus fifteen ये गिवन है और कुछ भी नहीं पता हमें फ़ंक्शन के बारे में। ये ठीक है? ये हमें गिवन है और फ़ंक्शन के बारे में उसने कुछ नहीं बोला, उसने तो बस ये बोला कि दिस इज़ ऑलवेज ट्रू इसमें एक्स कुछ भी रख सकते हो, ये हमेशा सही है। ठीक है? फिर उसने बोला कि प्रूव करो कि ये पीरियोडिक फ़ंक्शन है। तो हमें पता है कि अगर ये पीरियोडिक होगा तो हमें f of x is equal to f of x plus t जैसी कोई इक्वेशन लानी पड़ेगी। मतलब दोनों तरफ़ केवल एक एक एफ़ चाहिए, यहाँ तो दोनों तरफ़ दो दो एफ़ है। तो हमें एक एक एफ़ चाहिए, पहला चीज़। और दूसरा, एक तरफ़ जो आर्ग्यूमेंट है, दूसरी तरफ़ आर्ग्यूमेंट उससे थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। मतलब एक तरफ़ अगर एफ़ एक्स है तो दूसरी तरफ़ f of x plus something होना चाहिए। अगर ऐसा कोई स्टेटमेंट आ गया तो क्वेश्चन प्रूव हो गया कि वो पीरियोडिक है। फिर दोबारा, हमें तो क्वेश्चन में इस इक्वेशन के अलावा कुछ दिया ही नहीं है तो जो भी निकलना होगा इसी इक्वेशन से निकलेगा। ठीक है? तो इसी इक्वेशन में ये मैंने बोला कि हम ऐसे मान नहीं सकते कि पहला टर्म पहले टर्म के बराबर है, दूसरा टर्म दूसरे टर्म के बराबर ऐसे अज्यूम नहीं कर सकते, वो गलत है। तो हमें इसी इक्वेशन को यूज़ करके कुछ लाना पड़ेगा। अब इसी इक्वेशन में है क्या प्रॉब्लम? हमें इसमें से दो एफ़ को हटाना पड़ेगा। अब कैसे हटाएँ? ऐसे तो सिंपली काट नहीं सकते। तो हमने क्या किया, क्योंकि यही इक्वेशन है जहाँ से आंसर निकलेगा तो ये तो यूज़ हो ही रहा होगा, पक्की बात है, और कुछ है ही नहीं। तो जो भी दिमाग मारना है उसी में मारना है, और कुछ सोचना ही नहीं। तो हमने क्या किया, x की जगह सब्सटीट्यूशन कर दिया, नया x प्लस फाइव बोल दिया, ठीक है। इसने तो बोला x कुछ भी रखो, तो हमने कहा ठीक है, x की जगह x प्लस फाइव रख लिया। हमने x की जगह x प्लस फाइव ही क्यों रखा, x प्लस फोर क्यों नहीं रखा? क्योंकि अगर x की जगह x प्लस फाइव रखोगे तब जो इक्वेशन आएगा वो ये आएगा x प्लस फिफ्टीन बराबर f of x plus ten, ये फिफ्टीन है। चलो सही से लिख देते हैं। हम्म ये फिफ्टीन है plus f of x plus twenty, ये आ जाएगा, ये दूसरा इक्वेशन आ गया। F of x plus five ही क्यों रखा? क्योंकि ऐसा करने से अगर हम अब देखोगे तो ये आर्ग्यूमेंट और ये आर्ग्यूमेंट कॉमन है, ये आर्ग्यूमेंट और ये आर्ग्यूमेंट कॉमन है, तो अगर इसको हम जोड़े घटाए तो कुछ चीज़ कैंसिल वैंसिल हो जाएँगे क्योंकि कॉमन आर्ग्यूमेंट है। अब मान लिया मैं बोलूँ एक्स एक्स प्लस फोर रख लो, तो फिर कुछ कॉमन वॉमन आएगा नहीं ऊपर नीचे से, तो फिर वो तो दो इक्वेशन अलग अलग लिखी रहेंगी, उनका उसको आपस में मैनिपुलेट कर ही नहीं सकते, कुछ होगा ही नहीं उसमें।
ये ठीक है। और दूसरा लॉजिक हम ये भी बोलते हैं, अगर कोई बोलेगा एक्स, एक्स बराबर एक्स प्लस फोर क्यों नहीं रखा, तो क्लास में तो मैं बोलता हूँ कि रख के देख लो, पता लग जाएगा, क्योंकि सॉल्व ही नहीं होगा उससे। ठीक है, तो फिर बोलेगा हमें कैसे पता लगेगा कि एक्स की एक्स प्लस फाइव रखना है, तो उसका पहला आंसर क्या है, एक्सपीरियंस है। जब क्वेश्चन करोगे, Practice करोगे, तो एक्सपीरियंस का मतलब Practice होता है, एक्सपीरियंस का मतलब एज नहीं होता है ऑफकोर्स। ठीक है, तो अगर Practice करोगे तो पता लग जाएगा क्या रखना है। और दूसरा, जो ये नंबर लिखे हैं इन्हीं में से कुछ रखना होगा, एक आध रख के देख लो, पता लग जाएगा। ठीक है, अब हमने क्या किया, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को जोड़ दिया, first plus second will imply. ऐसे लिखने का मतलब क्या है, ऐसे लिखने का मतलब क्या है, इक्वेशन की बात करें तो लेफ्ट हैंड साइड पे चार टर्म आ जाएँगे, राइट हैंड साइड पे चार टर्म आ जाएँगे, लिख के देख लेना आपने। तो लेफ्ट हैंड साइड से ये वाला टर्म और राइट हैंड साइड से ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, ऐसे ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ऐसे ये एंड ये कैंसिल हो जाएगा। मतलब टोटल लेफ्ट हैंड साइड पे चार, राइट हैंड साइड पे चार, मतलब टोटल आठ टर्म आ गए, उनमें से छह कैंसिल हो गए। ठीक है, अगर नहीं समझ में आ रहा तो वीडियो पॉज करो, सारे टर्म्स लिखो कॉपी पे अपने आप, फिर कैंसिल वैंसिल करके देखो तो पता लग जाएगा कि क्या बोला जा रहा है। कैंसिल करने के बाद बचेगा क्या, एक तो ये टर्म बचेगा एफ ऑफ एक्स और एक ये बचेगा f of x plus twenty. तो यहाँ से तो क्या आ गया, एफ ऑफ एक्स बराबर f of x plus twenty. अब ये जो इक्वेशन आया ये तो इसी टाइप का आ गया, एफ ऑफ एक्स बराबर f of x plus t, f of x बराबर f of x plus t. This implies f of x plus t type हो गया। Hence f x is periodic function. ठीक है, अच्छा इस क्वेश्चन में अगर कोई मेरे से ये पूछे कि एफ एक्स का पीरियड बीस है क्या, तो मैं बोलूँगा यस, हाँ है, आंसर है, आ रहा है। अगर मान लिया एफ ऑफ एक्स बराबर f of x plus t हमें कोई स्टेटमेंट मिल जाए और वो पूछे कि मैग्नीट्यूड ऑफ टी इसका पीरियड है क्या, तो हमारा आंसर होगा यस है। फिर अगर वो ये पूछे कि मैग्नीट्यूड ऑफ टी इसका फंडामेंटल पीरियड है क्या, तो वो नहीं बता सकते। ये नहीं बोल सकते कि जैसे इस इक्वेशन को देखो, ये जो हमें इक्वेशन मिला है इसमें एफ ऑफ एक्स बराबर f of x plus t मिल गया, टी की जगह ट्वेंटी लिखा हुआ है, तो अगर हमसे पूछा कि ट्वेंटी पीरियड है क्या, तो हम बोलेंगे हाँ है आंसर में। अगर वो बोले कि ट्वेंटी फंडामेंटल पीरियड है क्या, तो इससे रिलेटेड तो मेरे को इन्फॉर्मेशन पता ही नहीं है। मेरे को ये तो पता, जैसे मेरे को ये तो पता है कि ट्वेंटी सेटिस्फाई कर रहा है, बट मेरे को ये नहीं पता कि ट्वेंटी से कोई छोटा नंबर सेटिस्फाई नहीं करेगा, ये नहीं पता, वो कर भी सकता है, क्वेश्चन में सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। तो मैं ये तो बोल सकता कि ट्वेंटी पीरियड है, बट मैं ये नहीं बोल सकता कि ट्वेंटी फंडामेंटल पीरियड है, ऐसे नहीं बोल सकते। ये ठीक है।
तो जो अभी हमने बोला उसके ऐसे नोट ले सकते हो। If f of x plus t is equals to f of x for all x belonging to domain of the function is given, then this implies this implies that fx is a periodic function. This implies fx is a periodic function and capital T का mod is period. ये ठीक है। और लिखा है क्यों गया ये सब बोला क्यों क्या? Because it does not mean it does not mean that it does not mean that capital T is fundamental fundamental period. ठीक है, हमें क्योंकि हमें ये नहीं पता कि इससे छोटा कोई नंबर आएगा या नहीं आएगा, इतने इन्फॉर्मेशन से तो ये पे नहीं पता, आ भी सकता है। अगर आ गया तो फिर ये फंडामेंटल पीरियड नहीं है। अगर सबसे छोटा पॉसिबल नंबर यही है तो यही फंडामेंटल पीरियड है। ठीक है, इसको अब ऐसे भी बोल सकते हैं इसी इंफॉर्मेशन से, fundamental fundamental period will be fundamental period will be less than or equals to t का मॉड। ठीक है, ये तो बोल सकते हैं कि जो फंडामेंटल पीरियड आएगा वो कैपिटल टी से बड़ा नहीं हो सकता क्योंकि टी तो आ ही गया। तो जो फंडामेंटल पीरियड होगा वो या तो कैपिटल टी खुद ही होगा या उससे छोटा होगा। होगा क्या वो बता नहीं सकते। I hope this is clear. Okay.